Praise the Lord, hallelujah. प्रभु यीशु मसीह में मेरे सभी बहन भाइयों को जय मसीह की। आप सबका स्वागत है जीवित परमेश्वर की जीवित हजूरी में। हमारी आज की इस वीडियो में हम परमेश्वर के पवित्र वचनों को मेरी भविष्यवाणियों की पुस्तक में से पढ़ेंगे। इन वचनों में पवित्र बाइबल के गहरे भेदों को पवित्र आत्मा की अगुवाई से हमारे आत्मिक पिता अपोस्टल ankur narula जी के द्वारा दिया गया है। और हमारा ये विश्वास है कि जब आप इन पवित्र वचनों को सुनेंगे और इन्हें अपने जीवन में अप्लाई करेंगे, इनके अनुसार अपने जीवन को व्यतीत करेंगे, तो परमेश्वर का आत्मा आपसे बात करेगा और आप अपने जीवन में अपनी गवाही की ओर बढ़ेंगे। तो पूरे विश्वास के साथ इन पवित्र वचनों को पूरा सुने। आज का पवित्र वचन, आत्मिक बुद्धि और समझ किस तरह से कार्य करती है। जैसा कि हम परमेश्वर के पवित्र वचन याकूब एक अध्याय उसके पांच वचन को जब हम पढ़ते हैं तो लिखा है, यदि तुम में से किसी को बुद्धि की घटी हो तो परमेश्वर से मांगो, जो बिना उलाहना दिए सबको उदारता से देता है और उसको दी जाएगी। मेरे प्रियो, पवित्र बाइबल बताती है कि एक मसीही व्यक्ति के पास आत्मिक समझ का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप पवित्र बाइबल को ध्यान से पढ़ें तो उसमें लिखा है कि उन व्यक्तियों ने लंबा जीवन व्यतीत किया है जिनके पास आत्मिक बुद्धि थी, और वह लोग थोड़ा जिए जिनके पास आत्मिक समझ कम थी। जब आप चर्च में आते हैं तो आपको कोई सेवादार या कोई व्यक्ति कुछ बोल दे तो वहां पर आपकी आत्मिक बुद्धि काम करनी चाहिए, और अगर आप वहां लड़ेंगे, बहस करेंगे तो आप अपनी आशीषों को लेने से पहले ही गवा सकते हो। फिर जब आप प्रार्थना ग्रहण करने के समय आमीन आमीन बोलोगे, वो भी किसी काम का नहीं। अगर आप किसी व्यक्ति को आत्मिक रूप से जितना अधिक आशीषित देखते हैं, जब आप उसके पास जाओगे तो उसकी आत्मिक समझ आपसे अलग ही होगी। मेरे आत्मिक पिता को किसी चीज की कमी नहीं थी, क्योंकि वो पहले से ही इतने आशीषित थे। लेकिन मैं जब भी उनको मिलने जाता था तो उनको बिना बीज के कभी नहीं मिला। ये मेरी आत्मिक समझ है, क्योंकि वचन कहता है कि छोटा बड़े से आशीष पाएगा। परमेश्वर ने अपने दास आपको दिए हैं। अब आपको जो भी आशीष चाहिए तो आप उन दासों के जीवन में अपने बीज को बोकर या आप उनके लिए प्रार्थना करके आप अपने लिए परमेश्वर से आशीष पा सकते हैं।
इसी तरह जब हम पवित्र बाइबल में अबीमेलेक के बारे में पढ़ते हैं तो उसके बारे में लिखा है कि वह अपनी पत्नी और अपने बच्चों को लेकर, यानी कि बैतलहम को छोड़कर मोआब देश चला गया, जो एक पाप का देश था, और वहां पर जाकर वह और उसके दोनों बेटे मर गए, क्योंकि उसमें आत्मिक समझ की कमी थी। नहीं तो ऐसा कौन व्यक्ति चाहेगा जो बैतलहम को छोड़ेगा और मोआब देश को जाएगा? सिर्फ वही जो परमेश्वर के साथ वफादार नहीं है, जिसको सिर्फ अपनी रोटी की परवाह है, अपने बच्चों की परवाह है कि ये मर ना जाए या मेरे बच्चों को, मेरी पत्नी को, मुझे कुछ हो ना जाए। परंतु उसे पवित्र बाइबल के वचनों का नहीं पता कि जो कुछ तुम यहोवा परमेश्वर को छोड़कर पाना चाहोगे वो कभी भी नहीं पा सकोगे। इसलिए कि जब भी आप परमेश्वर के भवन में जाओ या परमेश्वर के दास के सामने जाओ या आप अपने लीडर के सामने जाओ, तो आपके शब्द कम होने चाहिए और आपकी आत्मिक समझ काम करनी चाहिए। इसलिए आप अगर अपने जीवन में सफल होना चाहते हैं तो आपको आत्मिक समझ का होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास आत्मिक समझ नहीं है तो आप परमेश्वर से उपवास के द्वारा, वचन के द्वारा प्रार्थना करते हुए मांगे, क्योंकि परमेश्वर कहता है कि जिसे बुद्धि की घटी है वह मुझसे मांगे, मैं उन्हें बिना उलाहना दे दूंगा। इसलिए मेरे प्रियो, जब आप परमेश्वर के सामने अपने लिए आत्मिक बुद्धि मांगेगी तो वह आपको देगा। आमीन। पवित्र वचनों के अनुसार प्रार्थना। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, इस वचन के लिए मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। हे सामर्थी परमेश्वर, मैं आपके वचन के अनुसार ये प्रार्थना करती हूँ कि आपके वचन में लिखा है, जिन्हें बुद्धि की आवश्यकता है वह मुझसे मांगे। परमेश्वर, आप मुझे आत्मिक बुद्धि, आत्मिक समझ प्रदान करें। प्रभु यीशु मसीह के पवित्र और सामर्थी नाम में हम मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन। आज के इन पवित्र वचनों के पढ़े और सुने जाने के द्वारा और इन पर मनन करने के द्वारा परमेश्वर आप सबको बहुतायत से आशीषित करे। सबको जय मसीह की। God bless you all.